नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं रचा शर्मा। उस भक्त की हालत क्या रही होगी जिसने पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ भगवान की पूजा अर्चना की हो और उसे मंदिर से जाने से रोक दिया जाए, वो वंचित हो जाए। ये दर्द समझिए। दरअसल ये कहना है बीजेपी विधायक नितिन नवीन का। कई ऐसे विधायक जो इस वक्त बयान दे रहे हैं और साफ तौर पर उनके बयान में दर्द छलक रहा है। दरअसल पहली दफ़ा इतिहास में ऐसा होगा जब बिहार में बिहार विधानसभा का मानसून सेशन बिहार विधानसभा के भवन में नहीं बल्कि कहीं और ज्ञान भवन में हो रहा है। इस लोकेशन को शिफ्ट कर दिया है क्योंकि कोरोना के आंकड़े बढ़ रहे हैं, ऐसे में खतरे से बचते हुए इसका आयोजन किया जा रहा है और आज से इसकी शुरुआत हो रही है और कई ऐसे विधायक हैं जो अपना दर्द बयां कर रहे हैं। बीजेपी के विधायक नितिन नवीन ने मानसून सत्र के औपचारिक आयोजन पर कहा, आप समझ सकते हैं कि उस भक्त की हालत क्या होगी जब उसने पूरे समय पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ पूजा किया हो और अंतिम समय में मंदिर जाने से वंचित कर दिया जाए। कुछ ऐसा ही अनुभव हो रहा है मुझे इस वक्त। राजद विधायक शक्ति यादव की कसक भी ऐसे ही है। उन्होंने कहा, विधानसभा जनता के आकांक्षाओं का केंद्र होता है और जो जनप्रतिनिधि चुनकर आते हैं उनका विधानसभा के भवन में एक अलग लगाव होता है। हमारे लिए मंदिर है विधानसभा भवन और उसके अंदर की यादें। कितनी कचोट हो रही है क्या बताएं। जिस स्कूल में आप दाखिला लीजिए और जब पास कर वापस जाने की बारी आए तो उस क्लास में एंट्री ना मिल पाए, तो आप समझ सकते हैं कि उस छात्र की पीड़ा और हमारी हालत कुछ ऐसे ही है। पहली बार विधायक बनने वालों की तकलीफ विधानसभा में लंबा समय गुजार चुके बिहार सरकार के मंत्री और जेडीयू के नेता श्याम रजक कहते हैं, कोरोना की वजह से एक दिन का सत्र ज्ञान भवन में हो रहा है जो मात्र औपचारिकता भर है, सवाल जवाब भी नहीं हो पाएगा। कई विधायक ऐसे हैं जो पहली बार जीत कर आए हैं, उनके लिए किसी भी सत्र का आखिरी दिन यादगार होगा। लेकिन इस बार परिस्थिति ऐसी है कि वे विधानसभा भवन के अंदर की बातें मिस करेंगे। उन्होंने कहा कि विधानसभा की जगह कोई और जगह नहीं ले सकता क्योंकि वहां की बात ही अलग होती है। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण की वजह से बिहार विधानसभा का मानसून सत्र बिहार मंडल की जगह अब ज्ञान भवन में 3 अगस्त को कराया जा रहा है। मात्र एक दिन का ये सत्र संभवतः नीतीश सरकार का आखिरी सत्र होगा। इसके बाद चुनाव में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं बचेगा। विधायकों का ये दर्द इसलिए भी छलक रहा है क्योंकि उन्हें पता है कि अगली बार उन्हें मौका नहीं मिलेगा। तो ऐसे कई विधायक भी हैं जो इस बार नए विधायक बने और जो चाहते थे कि मानसून सेशन में वो शामिल हो, विधानसभा के इस बैठक में वो शामिल हो, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि जगह चेंज कर दिया गया। ऐसे में विधायकों का दर्द साफ तौर पर दिख रहा है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।